द्रौपदी के इस श्राप की सजा काट रहे हैं कुत्ते आज भी। दोस्तों, आज हम आपको उस घटना के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि लोक मान्यताओं के अनुसार कही जाती है, जबकि इसका किसी भी पौराणिक ग्रंथों या फिर किसी भी अन्य जगह प्रमाण नहीं मिलता। यह घटना mahabharat काल की है, जब अर्जुन द्रौपदी को स्वयंवर में जीतकर अपने घर लाते हैं तो माता कुंती द्वारा अपने पुत्र को बिना देखे ही सभी भाइयों में उसे बांट देने की बात कहती है। अपनी माता कुंती की बात को सर्वोच्च मानते हुए सभी पांचों पांडव द्रौपदी के साथ विवाह करते हैं। विवाह के पश्चात सभी भाइयों में यह तय होता है कि प्रत्येक वर्ष एक भाई द्रौपदी के साथ शादी के संबंध बनाएगा और जब कोई एक पांडव द्रौपदी के साथ कक्ष में होगा तो दूसरा कोई भी पांडव उसके कक्ष में प्रवेश नहीं करेगा। इसके लिए पांडव अपनी पादुका दरवाजे के बाहर रखेगा, जिससे कोई दूसरा पांडव अंदर प्रवेश ना कर सके। एक दिन जब कोई एक पांडव अंदर द्रौपदी के साथ संबंध बना रहा था तो उसी समय वहां पर कुत्ता खेलता हुआ आया और बाहर रखी पांडव की पादुकाएं उठाकर खेलते खेलते वन में चला गया। उसी समय वहां पर भीम आया और उसने देखा कि वहां पर कोई पादुकाएं नहीं है और उसने अंदर प्रवेश कर दिया और अंदर पांडव और द्रौपदी को उस अवस्था में देखकर शर्मिंदा हुआ और लज्जा से सहमी द्रौपदी को भी बड़ी घृणा हुई। इस बात से तिलमिलाए पांडव ने भीम से कहा कि तुम अंदर कैसे आ गए। इस पर भीम ने कहा कि बाहर आपकी कोई चरण पादुकाएं नहीं है, तभी मैं अंदर आया। तब दोनों पांडव चरण पादुकाएं ढूंढने निकले तो उन्होंने थोड़ी दूर वन में जाकर देखा कि कुत्ते चरण पादुका के साथ खेल रहे हैं। वहां पर द्रौपदी भी आई और ऐसा देख द्रौपदी ने उन कुत्तों को श्राप दे दिया कि जिस तरह आज मैं लज्जित हुई हूँ उसी तरह तुम पूरी दुनिया के सामने लज्जित होंगे। उसी दिन से कुत्ते लज्जित होते आए हैं और उन्हें देखकर हर कोई उन्हें फटकार लगाता है।
We'll go through the wastelands, through the highways.